Welcome back guys, कैसे हैं आप लोग? और Games Planet पे आपका स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जिन लोगों ने भी FMCB card plus 500 GB की हार्ड ड्राइव PS2 के लिए हमारी वेबसाइट से बाई की है या फिर PlayStation 2 बाई किया 500 जीबी, तो आपको एक सीक्रेट ऑप्शन नहीं पता, क्योंकि इसके अंदर आप 8 बिट मारियो कॉन्ट्रा वाली भी गेम खेल सकते हैं। तो जिन लोगों ने स्पेशली सेटिंग करवा के मंगवाया था तो वो अलग बात है, जिन्होंने नहीं किया है तो मैं उनको सेटिंग करना बताने वाला हूँ। देखिए मेरे पास में मैं आपको सबसे पहले तो FMCB menu से you launch में लेके जाने वाला हूँ, ठीक है। और you launch में क्या है ना, एक आपको मैं, मैं फोल्डर दिखाने वाला हूँ जो सीक्रेट फोल्डर है, हमने इसमें स्पेशली कॉपी करके रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हम मास में आ जाते हैं और मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे देखो ये सिस्टम फोल्डर है और इसके अंदर आपको मिल जाता है एफ सी अल्ट्रा, ठीक है। ये एफ सी ई अल्ट्रा जो है इसमें दो वर्जन में है और ये वाला जो है हमारा रन करता है मारियो कॉन्ट्रा को लेकर। और इसके अंदर हमने एस नेस एमुलेटर भी डाला हुआ है, हालांकि एस नेस की इसमें रोम अभी नहीं डाली है, शायद इन फ्यूचर में आपको मिल भी जाए। तो चेक करने के लिए आप क्या करेंगे, बैक जाएंगे, मास में आएंगे और देखेंगे तो यहाँ पे नेस रोम है। अगर एस नेस रोम भी मिलता है तो आप इसमें एस नेस के गेम भी चला पाएंगे। फिलहाल नेस फोल्डर के आपको गेम मिल जाते हैं। और मैं क्या कर सकता हूँ, देखो मैं आपको दिखाता हूँ। हमारे पास में यहाँ पे हम चलते हैं बैक, ठीक है। PS2 को बंद करके फिर से स्टार्ट करने वाला हूँ। सो, यहाँ पे PS2 वापस स्टार्ट होगा, ठीक है। मैंने आपको फाइल दिखा दी कि देखो कहाँ पे पड़ी हुई है। अब सेटिंग करेंगे ताकि FMCB menu में ही आपको 8 बिट वाला एमुलेटर मिल जाए और इसके अंदर आप जो मारियो कॉन्ट्रा वॉन्ट्रा है ना, ये सब भर के पड़े हुए हैं यार, इसमें सारी कैस्टें मैंने डाल दी हैं, तो आप खेल सकते हो। सो, सबसे नीचे आपको मिलता है FMCB का कॉन्फ़िगरेटर। तो एक्स बटन दबा के एंटर करेंगे। आपके PS2 में अगर ओ बटन से एंटर है तो ओ दबाइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी एंटर का बटन है ना, जैसे कि देखो सेलेक्ट बटन, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओ बटन दबा देंगे। अब देखो इसमें क्या है कि ये देखो नीचे आते हैं OSD system options में, ठीक है। ओके, फिर से ध्यान देख लो, OSD system में आ गए। इसमें आने के बाद में ना आपको क्या करना है कि यहाँ देखो, यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि लिखा हुआ है हमने you launch. तो you launch के अंदर क्या मिलता है आपको पता ही है। आ, देखो इसके आगे दूसरा ऑप्शन है ESR, ऐसे ही तीसरा ओपन PS2 loader, चौथा ऐसे करके था ना, ठीक है। सो हम बैक जाते हैं एक मिनट को, और यहाँ पे OSD system option में थे तो हम इसमें एक मिनट वापस जा रहे हैं और अभी क्या करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन स्क्रॉलिंग ऑप्शंस में आते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे 9 आइटम डिस्प्ले में दिखाई देंगे। तो मैं क्या करता हूँ, ठीक है, मैं कुछ किसी को डिलीट नहीं कर रहा, सिर्फ दो आइटम बढ़ा रहा हूँ, ठीक है, 11 कर देता हूँ। तो 11 करने के बाद रिटर्न आएंगे।
और उसके बाद में हम वापस ये इसमें जाएंगे, ठीक है, ये वाला ऑप्शन है ना, ये इसमें आगे करेंगे ई एस आर ओपन, ठीक है। ऐसी सातवें नंबर खाली है, ठीक है, आठवां भी खाली है, ऐसे करके तो यहाँ पे हम एक नाम ऐड करते हैं, ठीक है, इसका नाम रखते हैं एफ सी ई। स्पेस के लिए देखो हम यहाँ पे ये यूज करेंगे या कुछ भी एनीथिंग कर सकते हैं, ठीक है, एक्स से डिलीट भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये लगा देता हूँ, ठीक है। इससे क्या होगा कि इसमें ना शायद स्पेस नहीं है, तो मैं यहाँ पे पूरा तो नाम नहीं लिख रहा, पर कोई दिक्कत नहीं, लिख भी देते हैं। अल्ट्रा ओ बटन का यूज़ कर रहा हूँ मैं, ओ सब कुछ करने के लिए, ठीक है। अब ये तो क्या नेम, अब ये फाइल कहाँ से रन करेगा, तो इसकी पाथ हम चूज कर लेते हैं। देखो पाथ हमारा है मास में, तो मास में आ जाते, देखो मैंने दिखाया था ना सिस्टम फोल्डर, सिस्टम फोल्डर के अंदर ये वाली file F C E U packed file है, ये V zero point three point three ये वर्जन सब पे रन करता है, तो ये वाला ले लेना और इस पे ओ दबा देना, बस इतना ही काफ़ी है। उसके बाद रिटर्न, ठीक है, ये तो हमने एफ सी अल्ट्रा सेट कर दिया। अब एक और चाहोगे तो वो भी कर लो, एस जिसको कहते हैं हम ना एस नेस वाला एमुलेटर, हालांकि उसके गेम नहीं है, करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिख दूंगा एस नेस, ठीक है, बस हो गया काम। तो यहाँ से फाइल चूज कर लो। अब एस नेस की फाइल जो है वो ये रही, ओके। ऐसे ही हम इसको और नीचे करके यहाँ पे रिटर्न आ जाते हैं। बाहर आने के बाद में आपको सेटिंग्स को सेव करना पड़ेगा, तो save C N F to M C zero कर देना, ठीक है, बस ये हो गई सेव सेटिंग्स। अब रिटर्न टू फंटिनो करते हैं, ठीक है, बाहर आ जाते हैं। तो फंटिनो से बाहर आ जाइएगा, यानी FMCB से बाहर आ जाइएगा, ये जो कॉन्फ़िगरेशन थी। अब वापस चालू होगा और ये देखो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे एफ सी अल्ट्रा आ गया। अब एफ सी अल्ट्रा को मैं रन करके दिखा देता हूँ। याद रखिएगा जैसा मैंने दिखाया वैसा ही करना, कुछ भी अपनी तरफ से मत करना, ठीक है। तो यहाँ मास में आ जाते हैं, मास में आने के बाद देखो ये सब चीज़ें दिखा रहा है और हमारा नेस रोम का ये रहा फोल्डर। फिर से देख लीजिए, मास में आना है वो बटन दबा के और नेस रोम में जाना है। अब यहाँ पे आपको सारे नेस वाले गेम्स मिलने वाले हैं, ठीक है। ये भर भर के देखो पड़े हुए हैं, भर भर के पिटा रहा है पूरा, बहुत कुछ है इसमें, ठीक है, बहुत कुछ। तो यहाँ पे सिक्सटी फोर इन वन भी है, इसको रन कर लेते हैं, ठीक है। वो बटन से ही रन होने वाला है, जैसे ही रन होगा आपको स्क्रीन दिखाई देगा और फिलहाल मैंने रन कर दिया है, ये देखो ओके, तो ये रन हो गया है। इसको रन करता हूँ मैं मारियो को, और आप देखो ग्राफिक भी देखो PS2 के, और पता लग जाएगा आपको। ठीक है, सो यहाँ पे आप इस तरीके से मज़े ले सकते हो गेम्स के। देखिए आपको एक और चीज़ याद रखनी है, गेम से बाहर आने के लिए एल वन दबाएंगे और उसके बाद में फ़िलहाल रीसेट गेम भी कर सकते हैं, एक्सिट मेन्यू कर सकते हैं, एक्सिट गेम कर सकते हैं। तो मैं एक्सिट गेम कर रहा हूँ, देखते हैं कहाँ पे आता है एक्सिट गेम करके। वापस आ गया स्क्रीन पे। ठीक है, एल वन से एक्सिट था, याद रखना। और चला लेते हैं गेम्स को। यहाँ पे मेरे पास में सेवन इन वन का गेम है, ये चला के देखते हैं। ये मारियो कॉन्ट्रा वाला, जो उड़ने वाला मारियो होता है वो वाला मारियो है। इसमें टर्बो बटन भी काम करते हैं, जैसे ये मारने वाला बटन स्क्वायर है, एक्स से कूदना है तो वो इसका टर्बो है। ऑटोमेटिकली टर्बो बटन भी काम कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। तो ये नया वाला वो है तो ये भी बहुत अच्छी बात है कि हमारा सारे फंक्शन सही चल रहे हैं बिल्कुल। मैं एक्सिट कर लेता हूँ यहाँ से फिर से। सेव स्टेट करने से आपका जो भी गेम जहाँ पे है वहाँ पे सेव हो जाएगा, लोड से वहीं से आ जाएगा वापस। एक्सिट गेम कर लेते हैं फ़िलहाल तो। एक्सिट गेम करके ये बिल्कुल बाहर आपकी लिस्ट पे आ जाएगा, ये देखो। ठीक है, तो अपनी मर्जी का जो भी गेम खेलना चाहो भर के इसमें पड़े हुए हैं भाई, बहुत हज़ारों में गेम है, हज़ारों में। तो अभी इससे और एक्सिट करना चाहें, ये बैक आना चाहें, ठीक है, ये आप कर सकते हो अपनी मर्ज़ी से। और यहाँ से आप ये डिस्प्ले जो है, ये कलर है, मेरे हिसाब से तो देखो इसको कुछ मत छेड़ना, सब परफेक्ट चल रहा है। जो अपने हिसाब से करोगे तो अपने रिस्क पे करना। एग्जिट ऑप्शन मेन्यू और एग्जिट पावर ऑफ भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं एग्जिट टू ई एल्फ कर रहा हूँ, यानी कि मैं जा रहा हूँ वापस फंट्यूना मोड पे। ठीक है, देखो ये आ गया FMCB मोड हमारा वापस आ गया। तो वापस फिर हम PS2 अपना गेम रन कर सकते हैं, ओपन PS2 loader, जैसे हमारी जो गेम PS2 के है वो लिस्ट आ जाएगी। तो ऐसे अपनी मर्ज़ी से आप कर सकते हो, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपनी मर्ज़ी के गेम इस तरीके से आप अपनी तरफ से सेटिंग कर सकते हैं, कॉन्फ़िगरेशन, कोई ऑप्शन हटाना लगाना, आप सभी कुछ इसमें कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऐड कर लेना। So thank you so much guys, video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। देखो इस तरीके की जो ट्रिक्स वीडियो है ना मेरे कस्टमर्स के लिए, जो पहले हमारी वेबसाइट से बाय कर चुके हैं, उन्हीं के लिए ही होती है ज़्यादातर ये वीडियोस। तो अदर लोग भी देख सकते हैं, बट आप लोगों के लिए तो देखो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो। आपको आ, मेरे हिसाब से जिन लोगों को भी लगता है यार, जिन्होंने भी बाय किया हुआ है, प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, ताकि हम अपनी वीडियोस जो हैं, जो आप लोगों के लिए बनाते हैं, उनका कम से कम हमें इतना तो मिले कि भाई हाँ हमारे व्यूज़ आ रहे हैं, देखो आप लोग देखते हो, आप लाइक करते हो। सो इसी से ही पता लगता है। अगर आप सिंपली ऐसे ही लाइक करे बिना चले जाओगे तो आ, हमें ये लगेगा कि भाई जो हम टॉपिक पे वीडियोस बनाते हैं कि शायद आपको पसंद नहीं आती है। सो ये बहुत ज़रूरी है। So bye.